अरे मैंने कुछ भी नहीं किया है, उसे बस एक अच्छा सा आइडिया दे दिया, जिससे सब सही हो जाएगा ऐसा अच्छा आइडिया हमें भी बताओ, जिससे 6 महिने में 38 लाख रुपे आ जाए यहां तो कंटेनर उठा के हमारे हाथ दुखने लगे देखो मैं लोगों को ऐसे आइडियास तो नहीं देता हूँ, उन्हें इंस्पायर कर देता हूँ बस मैं जान बूच कर उन्हें इंस्पायर नहीं करता हूँ, बस वो मेरी बात सुनते हैं और इंस्पायर हो जाते हैं तुमने उससे क्या कहा और उसने तुमसे क्या सुना मैं तो निसमझ मारी। सच बताओं तो मैंने बस आपकी पोती का सोचने का नजरिया बदले। अगर आप भी सुनेंगी ना तो बोलेंगी कि वह क्या आइडिया है। और जट से मेरे पास आएंगी और फट से मुझे कले लगा लेंगी। चुपकर जलेभी की तरह बातों को गुमाना बंद कर और सीधे से बता कि तुने उससे क्या समझाया। पहले तीन को टोपी पहनाओ वो और नौ लोगों को टोपी पहनाएंगे कहिए उस तरह की स्कीम को देंगे ना। और तिस लाख रुपे उपर से नौकरी भी छोड़ रही है। मेरी तो जान निकली जा रही है। चिंता मत करो, तुम हमेशा इतनी टेंशिन क्यों लेती हो देव का, ऐसे ही कह दिया होगा। आएगी तो पूछ लेना। मैं एक बार खुलना चाहती हूँ। क्या कहा तुमने? मैंने कहा कि मैं अपने गाव में खुद का एक बार खुलना चाहती हूँ। सिरी, हमारी तो रेस्टराउंट खोल ले की बात हुई बार एंड रेस्टराउंट मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा इसमें ना समझने वाली क्या बात है बार? मतलब शराब का अड़ा खोलेगी? जिसमें ब्रांडी, विस्की देते हैं वही क्या? ब्रांडी, विस्की, जिन, वाटका और भी बहुत कुछ मेरे खुद के सिगनेचर कॉक्टेल्स भी होंगे